समय यात्रा कई लोगों के लिए सदियों से आकर्षण का विषय रही है। समय में वापस जाने या भविष्य की यात्रा करने में सक्षम होने के विचार ने वैज्ञानिकों, लेखकों और फ़िल्म निर्माताओं की कल्पना पर समान रूप से कब्जा कर लिया है। इस वीडियो में हम समय यात्रा के पीछे के विज्ञान का पता लगाएँगे और वर्षों से प्रस्तावित कुछ सिद्धांतों की जाँच करेंगे। आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल बटन दबाना न भूले। भाग एक, समय यात्रा का विज्ञान। समय यात्रा को समझने के लिए हमें सबसे पहले समय की अवधारणा को समझने की ज़रूरत है। समय हमारे ब्रह्मांड का एक मूलभूत पहलू है और इसे अक्सर चौथे आयाम के रूप में वर्णित किया जाता है। यह वह है जो हमें हमारी दुनिया में परिवर्तन और गति को मापने की अनुमति देता है। आइंस्टाइन के सापेक्षता के सिद्धांत के अनुसार समय निरपेक्ष नहीं है, बल्कि प्रेक्षक के संदर्भ के फ्रेम के सापेक्ष है। इसका मतलब यह है कि कोई वस्तु कितनी तेज़ी से घूम रही है या उसके आसपास कितना मज़बूत गुरुत्वाकर्षण है, इसके आधार पर समय धीमी या तेज गति से चलता हुआ दिखाई दे सकता है। इस सिद्धांत का एक परिणाम यह है कि यदि हम प्रकाश की गति के करीब या किसी ब्लैक होल के घटना क्षितिज के निकट गति से यात्रा कर सकते हैं तो समय हमारे लिए किसी ऐसे व्यक्ति के सापेक्ष धीमा प्रतीत होगा जो स्थिर था। इस घटना को समय फैलाव के रूप में जाना जाता है और समय यात्रा के बारे में कई सिद्धांतों का आधार बनता है। भाग दो, समय यात्रा के सिद्धांत। भौतिकी की हमारी वर्तमान समझ के आधार पर समय यात्रा कैसे संभव हो सकती है, इसके बारे में कई सिद्धांत हैं। ऐसा ही एक सिद्धांत वर्महोल परिकल्पना के रूप में जाना जाता है। इस थियरी के अनुसार दो दूर के बिंदुओं को वर्महोल से जोड़कर स्पेस time के ज़रिए शॉर्टकट बनाना संभव हो सकता है। एक अन्य सिद्धांत प्रस्तावित करता है कि विदेशी पदार्थ या नकारात्मक ऊर्जा का उपयोग करके अंतरिक्ष समय में हेरफेर करना संभव हो सकता है। एक अंतरिक्ष यान के चारों ओर एक बुलबुला बनाकर जो इसके चारों ओर अंतरिक्ष समय को घुमाता है, किसी भी भौतिक कानूनों का उल्लंघन किए बिना समय के माध्यम से आगे बढ़ना संभव हो सकता है। भाग तीन, चुनौतियाँ और विरोधाभास। जबकि ये सिद्धांत समय यात्रा के लिए रोमांचक संभावनाएँ प्रदान करते हैं, वे महत्वपूर्ण चुनौतियाँ और विरोधाभास भी पेश करते हैं। उदाहरण के लिए, यदि कोई समय में वापस जाने में सक्षम होता है और अपने माता पिता के जन्म से पहले अपने दादा को मारने जैसी महत्वपूर्ण चीज़ को बदल देता है तो यह एक विरोधाभास पैदा करेगा जहाँ वे पहले कभी अस्तित्व में नहीं हो सकते थे। इसी तरह, अगर कोई समय में वापस जाने और इतिहास को महत्वपूर्ण रूप से बदलने में सक्षम होता है, जैसे कि द्वितीय विश्व युद्ध को पूरी तरह से होने से रोकना तो हमारे वर्तमान विश्व पर इसके दूरगामी परिणाम होंगे जिनका हम अनुमान नहीं लगा सकते हैं। समय यात्रा आज भी विज्ञान कथाओं और लोकप्रिय संस्कृति में सबसे पेचीदा अवधारणाओं में से एक है। जबकि हम अभी भी नहीं जानते हैं कि क्या यह वास्तव में कभी संभव होगा, इन विचारों की खोज से हमें अपने ब्रह्मांड की मौलिक प्रकृति को बेहतर ढंग से समझने में मदद मिलती है और हमें भौतिकी और अंतरिक्ष समय के बारे में जो कुछ भी पता है उसकी सीमाओं को आगे बढ़ाने के लिए प्रेरित करता है। पूरी वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें और अपनी जानकारी को आगे और बढ़ाते रहे और स्मार्ट बने।